यदि आपको किरचॉफ लॉ बेहतर तरीके से समझना है तो आपको विद्युतवाहक बल को समझना जरूरी है। चलिए आज हमको इसको समझ ही लेते हैं, तभी किरचॉफ लॉ को समझेंगे। तो एक सेल है, सेल में दो चीज़ें होती हैं, एक निगेटिव पोल एक पॉजिटिव पोल। तो ये सेल का मान लीजिए एक अंक धनावेश है, तो ये इसी एक अंक धनावेश को मान लीजिए हम इसको यहाँ से यहाँ धोना चाहते हैं, तो मतलब कि हम निगेटिव पोल से जब पॉजिटिव पोल में ले जा रहे हैं। तो यही है कि जब किसी सेल के एक अंक धनावेश को एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव तक ले जाने में जो एनर्जी खपत होगी वही एनर्जी जो विद्युतवाहक बल कहलाती है। तो समझ गए इसका परिभाषा, आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं। किसी सेल में एक अंक धनावेश को सेल सहित सेल की एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव तक ले जाने में खपत ऊर्जा उस सेल का विद्युतवाहक बल कहलाती है। इसे ई से सूचित किया जाता है और यह एक अदिश राशि है और जिसका एसआई मात्रक होता है वोल्ट, और वोल्ट को जूल प्रति कूलम के बराबर भी लिखा जाता है। उसके बाद इसकी बीमा की बात करें तो इस विद्युतवाहक बल की बीमा हो जाएगी M L two T minus three A minus one. उसके बाद देखिए महत्वपूर्ण पॉइंट है, किसी सेल में जब धारा नहीं ली जा रही होती है तब सेल के सिरों के बीच विभवांतर सेल के विद्युतवाहक बल के बराबर होता है। यानी यह ये सेल है, इसमें धारा नहीं बढ़ी इधर से इधर तक, तो तब जो इस सेल का जो विभवांतर होगा, जो विभव होगा, वही विद्युतवाहक बल होगा। तो विद्युतवाहक बल कब विभव के बराबर होता है? तब होता है जब सेल में धारा नहीं जा रही होती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए।